हेलो मित्रों, जय माता दी। माता दुर्गा की कृपा से और एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। मित्रों, साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण यानी 20 अप्रैल दिन गुरुवार को लग रहा है। ऐसे में सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, मनुष्य के जीवन में ग्रहों के अनुसार अवश्य ही परिणामों की प्राप्ति होती है। जैसे में सूर्य ग्रहण का सही समय, सूतक काल और ये किस राशि में लगेगा, कौन से सावधानी आपको बरतनी होंगी, भारत के किस दिशा में किस हिस्से में दिखाई देगा और भारत के नहीं, ये अगर भारत में लगेगा तो कौन कौन से दिखेगा, ये आपके घर आपके जिले में बारे में आप आज की वीडियो में आप बता मित्रों कि आपको पता है कि हमारा चैनल हमेशा आपको सटीक और सही जानकारी देने का प्रयासरत रहता है। ऐसे में अब की बार 20 अप्रैल दिन गुरुवार के लगने वाले इस सूर्य ग्रहण के बारे में आपको बताएंगे एक एक करके सटीक जानकारी। तो आपसे अनुरोध होगा कि हर बार की तरह इस बार भी आप वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो में बताई गई सारी की सारी सावधानियां, चाहे वह आम जन हो, गर्भवती महिलाएं हो या कोई भी लड़के हो, नागरिक हो, वह इन सभी सावधानियों को देखकर समझकर ही आप आगे बढ़ें और सूर्य ग्रहण के दौरान जरूर सावधान रहें। तो मित्रों, सबसे पहले हम बात करते हैं सूर्य ग्रहण का सही समय, सूतक काल और ये आपके शहर में लगेगा या नहीं लगेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, मनुष्य के जीवन में इसका प्रभाव जरूर पड़ता है। ऐसे में 20 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण किस समय आपको सावधान रहने की जरूरत होगी। जी हाँ, और ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य करने की मनाही होती है। इस दौरान मंदिरों के कपाट बंद रहेंगे। लोग शुभ फलों के लिए सिर्फ राम नाम का जाप करें, सूर्य के मंत्रों की जाप करें तथा आप अपने इष्ट देवता को याद करें मन ही मन, आपको पूजा नहीं करनी है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं के लिए खास सावधानी बरतने की बातें कही गई है, जिससे कि गर्भ में पल रहे शिशु पर कोई भी नकारात्मक प्रभाव न पड़े। मित्रों, आइए सबसे पहले बात आपको बता देते हैं कि गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सावधानियां रखनी आवश्यक होंगी। मित्रों, सूर्य ग्रहण में प्रकृति में कई तरह की अशुद्ध और हानिकारक किरणों का प्रभाव रहता है, इसलिए कई ऐसे कार्य हैं जिन्हें ग्रहण काल के दौरान नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल के दौरान आप घर से बाहर ना निकले। आपके पास सूर्य की किरणें जो कि अल्ट्रा वेव्स होते हैं वो आपके घर पे आप पर नहीं पड़ने चाहिए। ग्रहण काल के दौरान आप भोजन न करें, अन्न जल ग्रहण न करें। अगर आपके घर में पहले से बचा हुआ भोजन है, बना हुआ भोजन है, तो आप उसमें तुलसी का पत्ता जरूर रख दें।
ग्रहण काल में सहवास ना करें। ग्रहण काल में आप नुकीली चीजों जैसे कि कैंची, सुई, चाकू या धारदार चीजों का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। ग्रहण काल में स्नान आप न करें। ग्रहण काल समाप्ति होने के बाद आप स्नान करें। ग्रहण काल के दौरान आप घर द्वार की साफ सफाई न करें। ग्रहण काल में मित्रों आपको ग्रहण समाप्त होने पर निश्चित रूप से घर की साफ सफाई और घर में पोछा अवश्य लगाएं। ग्रहण काल में आपको ग्रहण को खुली आंखों से देखने से बचना होगा। आप हालांकि सूर्य ग्रहण देखने से आंखों पर कोई बुरा असर नहीं होता है, लेकिन ग्रहण के दौरान आपको गुरु प्रदत्त मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। आप मंत्र का जाप अवश्य करें। आपको हम बताना चाहेंगे कि गर्भवती महिलाओं के दौरान आपको विशेष रूप से हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ना चाहिए, दुर्गा स्तुति करना चाहिए और आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं। और सूर्य ग्रहण के दौरान खासतौर पर भगवान सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए आप सूर्यदेव के मंत्रों का जाप जरूर करें। ग्रहण काल के बाद लोगों को स्नान करना चाहिए। स्नान कर खुद को पवित्र कर गए और मंदिरों के देवी देवताओं को भी हो सके तो आप स्नान करवा दें। घर के मंदिर में बैठे देवी देवताओं पर गंगा जल छिड़क दें। जो लोग ग्रहण के दौरान अन्न जल नहीं लिया है वे अब ग्रहण के बाद भोजन कर सकते हैं। ग्रहण काल का सूतक काल ग्रहण शुरू होने से पहले 12 घंटे पहले होता है और ग्रहण समाप्ति के 12 घंटे बाद तक माना जाता है। ऐसे में सूतक काल समाप्त होने के बाद ही मंदिरों में पूजा होगी। इसी को देखते हुए आप विशेष सावधान रहने की कोशिश करें। मित्रों, ये तो थी बातें कि ग्रहण काल के दौरान मनुष्य को और गर्भवती महिलाओं को कौन-कौन सी सावधानी बरतने की आवश्यकता हो। अब आइए आपको बताते हैं कि ग्रहण, जो कि साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल गुरुवार को लगने जा रहा है, यह आपके शहर में दिखेगा या नहीं। सबसे पहले तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दें ताकि हम आपके शहर का सही सटीक जानकारी आपको दे सकें। आपको बताना चाहेंगे कि साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण कल यानी आज यानी कि 20 अप्रैल दिन गुरुवार को लग रहा है। इसे हाइब्रिड सूर्य ग्रहण कहा जा रहा है क्योंकि यह पूर्ण सूर्य ग्रहण नहीं है, आंशिक सूर्य ग्रहण होगा और वलयाकार सूर्य ग्रहण के बीच की अवस्था। हाइब्रिड सूर्य ग्रहण 100 साल में एक बार होता है। इस सूर्य ग्रहण का नाम निगालू रखा गया है। इस साल दो सूर्य ग्रहण लगने वाले हैं। पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को, वहीं दूसरा सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर।
आपको बताना चाहेंगे कि 20 अप्रैल को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण भारतीय समय के अनुसार सुबह सात बजकर चार मिनट से प्रारंभ होगा और इस सूर्य ग्रहण का समापन दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगा। जी हाँ, यह सूर्य ग्रहण लगभग पाँच घंटे और 25 मिनट का रहेगा। तो विशेष सावधान रहने की कोशिश करें। कहाँ कहाँ दिखाई देगा यह सूर्य ग्रहण? तो आपको बता दें कि साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण भारत में दृश्य नहीं होगा। यह पूर्व और दक्षिण एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिका से दिखाई देगा। यह सूर्य ग्रहण हिंद और प्रशांत महासागर में कुछ सेकंडों के लिए ही दिखाई देगा। ऐसे में आपको बता दें कि विशेष सावधानी रखने की कोशिश करें। गर्भवती महिलाएँ, बच्चे और बुज़ुर्गों को भी विशेष सावधानी रखनी होगी। सूतक काल में भोजन और सोना दोनों ही मना होता है। तो दोस्तों, इस बार का सूर्य ग्रहण जो है वह अपनी उच्च राशि मेष में सूर्यदेव रहेंगे। इसके साथ ही मेष राशि में बुध और राहु की उपस्थिति भी होगी। आपका दिन बेहतर बने, आप अपने जीवन में कुछ अच्छा करें, इसके लिए आप भगवान श्री हरि विष्णु जी की उपासना और धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा ज़रूर प्राप्त करें। आप विशेष रूप से राधा नाम का उच्चारण कर सकते हैं। आपके जीवन की समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और कई प्रकार की दुख तकलीफों से भी आप छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी, राधे कृष्ण, राधे राधे।